पहला तो जो पंच्शील की बात की है वो चल रहा था नहीं, वो चल रहा है आज भी वो पंच्शील का सिद्दांस चल रहा है जो आप ने कहा के इसका कारण क्या है मैं कारण की रुप में बता दू सभापती जी आप जानते हैं और सदन भी जानता है कि भारत और चीन की सीमा अभी तै होनी है चीन और भूटान की सीमा भी अभी तै होनी है दोनों के अपने-पने मेकनिजम्स है हमारे हैं स्पेशल रिप्रेजेंटेटिटिव का प्रोविजन है पहले शुषिशिव श्वंकर मेनन और अब आज के एनसे अजीर डोवल हमारी होसे स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव है और भुटान का अपना है मां केफोर स्वेम एक मेकनिजम को चला रहा है ये दोनों सार कर आए जंक्षन पॉइंट में ये सेहमती है रिटन में सेहमती है क्या सेफ्टे दोजार बारे में एक समझछा हुआ था भारत और चीन के भीच में उसके पैराग्राफ तेरह में लिखा हुआ है कि ट्राई जंक्षन पॉइंट पर भारत, चीन और थर्ड कंट्री, वो थर्ड कंट्री का मतब भुटा मिलकर तै करेंगे अब जो चीन आया, चीन बीच-बीच में बहुत बार आता रहा सड़कें भी बनाता रहा, कभी कच्ची, कभी पक्की, कभी थोड़ी पक्की कभी वो सड़क तूट गई, वो चीजें उनकी चलती रही, वो गत्वेदियां उनकी लगा कर जा रही थी इस बार वो बुल्डोजर, एक्सकेवेचर्स ये लेकर के आए और उनकी नियत इस बार ये है कि वो ट्राइ जंक्शन तक पहुंच जाएं तो हम जो इस भुमिका में आए, वो इसलिए आए, जब तब चीन और भूटान के सीमा चल रही थी हमें कुछ नहीं था, हमारी अपने सीमा विवाद चल रहा है, उसका हम लोग अपने आप हल कर रहा है, लेकिन ट्राइ जंक्शन पॉइंट आती हमारा हिता गया, अगर ची यूनिलेक्टरली उस ट्राइ जंक्शन पॉइंट के स्टैटस को को बदल देता है, तो सीधे सीधे पर हमारी सुरक्षा को चुनाती होती है, तो कारण ये है, जो आपका कहना कि मांग क्या है, मांग उनकी है कि हम अपनी सेनाए मां से विड्रॉप आप कहते हैं, आप कहते सारे देश हमारे साथ है, क्योंकि सब देशों को ये लगता है, भूतान जैसे छोटे देश में वो आक्रामक हो रहा है, क्योंकि भूतान ने प्रोटेस्ट किया उनसे चार दिन बादी प्रोटेस्ट किया, रिटन ने प्रोटेस्ट किया, उनके अंबासर ने, क्या आप ये इसको सारी देश्मान देश्मान देश्ट